बहुजन समाज पार्टी विधानमंडल दल के नेता उमाशंकर जी हमारे साथ हैं। सर, आज सदन में काफ़ी कार्रवाई देखने को मिली, छह पुलिसकर्मियों को दोषी पाया गया और उनको सज़ा सुनाई गई, कारावास भी उनको दिया गया। क्या कहेंगे, इस तरह कार्रवाई कब कब के बाद आप लोगों को देखने को मिली?
देखिए, मैं तो जब से विधायक बन के आ रहा हूँ उस समय तो मैंने अपने कार्यकाल में नहीं देखा, लेकिन ये काफ़ी पुरानी इस तरह की एक बार ऐसी स्थिति उत्पन्न हुई थी। और वैसे भी ये मामला 2004 का है और उस समय जब विशेषाधिकार कमेटी जो बनी थी और विशेषाधिकार कमेटी में जब यह मामला गया था सलील बिश्नोई जी का, उस समय आदरणीय श्री माता प्रसाद पांडे जी अध्यक्ष थे और उसी समय मैंने पूरी कार्यवाही पढ़ी। उसी समय ये निर्णय हो गया था कि नहीं, इन लोगों को कठोर से कठोर सज़ा दी जाए, क्योंकि जो कार्रवाई मिली है हम लोगों को और जो अध्ययन करने से पता चला है और जो फोटोग्राफ्स देखे हैं हम लोग, जो वीडियोज़ देखे हैं, निश्चित रूप से उस समय के इस संबंधित जो पुलिस के अधिकारी थे और उनके और सहयोगी थे, इन लोगों ने काफ़ी निंदनीय काम किया था। एक विधायक के साथ या किसी भी सामान्य व्यक्ति के साथ भी अगर कोई सामान्य तरीके से वह अपना अगर लोकतंत्र में जो उसे अधिकार है, किसी पब्लिक की समस्या को लेकर के दस लोगों को लेकर के अगर वह जा रहा है पत्रक देने, तो उसके साथ इस तरह से अभद्रता करना और इस तरह से मैंने बहुत ही मतलब जितना वो किया जाए, भाई अब इतनी लाठी मारी गई कि उनके फ्रैक्चर की उस पर रिपोर्ट है, उनके फोटोग्राफ्स हैं, गश्त आके गिरी है, उसके बाद भी लोग नहीं छोड़े हैं। तो मुझे लगता है कि अब सब सारी बातें जब सामने आई तो फिर हम लोगों ने आदरणीय अध्यक्ष जी को, हम लोगों ने कहा कि अध्यक्ष जी जो सज़ा सुनाना है, चूँकि एज ए पीठासीन आप ही हैं, एज ए जज आप ही हैं, तो हम लोगों की तरफ से हम लोग अपना सारा अधिकार आपको दे रहे हैं, आप जो जो निर्णय लेंगे हम सभी माननीय विधायकों के हित में लेंगे। और अध्यक्ष जी ने अपना निर्णय सुनाया।
भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं वो तो काफ़ी खुश हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी ने उस वक्त वाकआउट कर दिया था, आपने देखा होगा।
नहीं नहीं, समाजवादी पार्टी उस इशू पे वाकआउट नहीं किया। आप उसको वो थोड़ा सा ढकने का प्रयास कर रहे हैं। समाजवादी पार्टी का वाकआउट किया था, वह एक 300 में सूचना लेके आए थे समाजवाद की परिभाषा को डिफाइन करने के लिए। तो अध्यक्ष जी ने कहा कि भाई हम इसके बाद सुन लेते हैं, लेकिन उन्होंने लगातार वो पहले आदरणीय श्री माता प्रसाद पांडे जी उस पर बोलना चाहे, फिर वो माता प्रसाद पांडे जी को अध्यक्ष जी ने अनुमति नहीं दिया, तो लीडर अपोजिशन श्री अखिलेश जी खड़े हो गए। उन्होंने बोला कि मुख्यमंत्री जी ने सदन में झूठ बोला है, समाजवाद को उन्होंने इस तरह से बोला है कि आज का समाजवाद ये नहीं है। तो समाजवाद को परिभाषित करने के लिए उन्होंने वाकआउट किया कि नहीं, वो आप हमें सुनने, आप सुनने का अवसर नहीं दे रहे हैं, जबकि मुख्यमंत्री जी ने सदन में ये ऐसा नहीं बोला। हालांकि कल ये नेता प्रतिपक्ष महोदय को ये अधिकार था कि जब नेता सदन अपनी बात रख रहे हैं उसके बाद वो बात को वहाँ रुक करके रहते तो उस बात का फिर बाद में अपने अनुपूरक में उस बात को पूछ लेते कि क्या है।
लेकिन मुझे लगता है कि वो अवसर नहीं था, इसलिए उन्होंने उस पर वाकआउट किया। तब तक अगला मुद्दा ये था, इसलिए इसमें तो नहीं था। इसमें तो दलीय जब नेताओं की बैठक हुई थी तो दलीय नेताओं की बैठक में समाजवादी पार्टी की तरफ से श्री मनोज पांडे जी और श्री लाल जी वर्मा जी उस दलीय बैठक में मौजूद थे और उन दोनों लोगों ने दलीय नेताओं की बैठक में अपनी सहमति दिया, जिसमें मैं खुद मौजूद था। सहमति दिया कि नहीं अध्यक्ष जी आपका निर्णय सर्वमान्य होगा, तो फिर ऐसा तो नहीं है।
एक सवाल यह था कि जिस तरह से अखिलेश यादव या समाजवादी पार्टी के नेता कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री ने सदन में झूठ बोला, उन्होंने गलत बयानबाजी की, हम लोग विशेषाधिकार का हनन का नोटिस लाने जा रहे हैं, जब नेक्स्ट टाइम सदन चलेगा तो हम लोग लेके आएंगे।
देखिए, मुझे नहीं लगता, मैं तो बड़ा चिंतित इस बात से हूँ। अभी मैंने किसी एक साथी को बताया कि समाजवाद को ये लोग डिफाइन कैसे कर रहे हैं। क्या समाजवाद जो समाजवादी पार्टी का विधायक, सांसद और उसका पदाधिकारी होगा, कार्यकर्ता होगा, वही समाजवाद, उसी के अंदर समाजवाद भरा होगा? ये समाजवाद को हाईजेक करना चाह रहे हैं कि समाजवाद कोई उनका समाजवादी पार्टी का थोड़े है, समाजवादी पार्टी दूसरी चीज हो गई और समाजवाद दूसरा हो गया। समाजवाद किसी में भी हो सकता है, विभिन्न राजनीतिक दलों में काम करने वाले लोग के भी अंदर समाजवाद हो सकता है। तो ये लोग समाजवादी पार्टी वाले लोग अगर इसको समाजवाद को ये मान के चल रहे हैं कि हमारा है, तो ये तो फिर गलत है। अब ये नहीं,
तो नहीं मानते, आप भी समाजवादी नहीं मानते इन लोगों को?
नहीं समाजवादी नहीं, हम ये नहीं मानते। इसमें उसमें इसमें भी बहुत पुराने बुजुर्ग लोग हैं, जैसे आदरणीय श्री माता प्रसाद पांडे जी हैं। अब ये नहीं है कि जो समाजवादी पार्टी का जो पदाधिकारी हो गया, जो कार्यकर्ता हो गया, वह समाजवाद, उसके अंदर समाजवाद आ गया, यह नहीं है। और जो भारतीय जनता पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, कांग्रेस में ऐसे लोग हैं, उनके अंदर समाजवाद हो ही नहीं सकता है। ये पूरे समाजवाद को केवल समाजवाद
यही तो कहते हैं वो कि सब समाजवादी हैं, चाहे वो बहुजन वाले हों या बीजेपी वाले हों, सब समाजवादी हैं, यही बात तो वो भी कहते हैं।
नहीं, ये नहीं, ये नहीं कहते हैं। वो कहते हैं कि समाजवादी पार्टी के जो लोग हैं वो समाजवादी हैं। तो ये मेरा कहना है कि मैं इसमें हंसता भी हूँ कि अगर समाजवादी पार्टी को अपनी पहचान बताने के लिए, अपने अंदर जो उनके अंदर भाव है उसको उजागर करने के लिए कि हम समाजवादी पार्टी में हैं तो इसलिए हम लोग समाजवादी हुए, ये बिल्कुल असत्य है। मुझे लगता है कि इंटेलेक्चुअल लोग हैं, इसमें फिर उनको अध्ययन करना चाहिए कि भाई समाजवाद तो किसी के अंदर भी हो सकता है, जो सामान्य व्यक्ति है वो भी, उसके अंदर भी समाजवाद हो सकता है, न कि समाजवादी पार्टी का पदाधिकारी ही के अंदर समाजवाद होगा। इसलिए मुझे लगता है कि सब बात कह करके और हाउस में ला करके हास्यास्पद नहीं बनना चाहिए। मुझे लगता है कि इसमें और उनको गहन विचार करने की जरूरत है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना उमा शंकर जी को, उन्होंने साफ तौर पर ये कहा कि ये ज़रूरी नहीं है जो समाजवादी पार्टी के लोग हैं वही समाजवादी हों, समाजवादी लोग किसी भी दल में हो सकते हैं। कैमरामैन आशीष के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।